अब इसके लिए हमारे ऑनलाइन एप्लीकेशन पर एक कोर्स लॉन्च किया गया है, जो कि एक जून से इसकी क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस अपलोड होनी शुरू हो जाएंगी। ये कोर्स आज ही लॉन्च किया गया है। तो इस कोर्स में आपको क्या मिलेगा इसके बारे में हम आपको यहाँ पर इस यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। General Science की अगर बात की जाए तो जो अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने टॉपिक्स आपको बताए हैं उन सभी टॉपिक्स को कवर करवाया जाएगा, जो कि बिल्कुल हमारा न्यू पैटर्न पर बेस्ड है। इसमें आपके फैक्चुअल और कंसेप्चुअल बिल्डर कोर्स होगा। फैक्ट को आपको क्लियर करवाया जाएगा, साथ ही साथ कंसेप्ट पर सबसे ज़्यादा फोकस होगा, ताकि जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं, जो लॉजिकल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, वो क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से बना सकें। तो 50 प्लस के समथिंग यहाँ पर टॉपिक्स हो जाते हैं। सभी तीनों जो सब्जेक्ट हैं, Physics हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया, यानी कि लाइफ साइंस हो गया, तो 50 प्लस टॉपिक्स हो जाते हैं लगभग ये। तो ये सभी टॉपिक्स यहाँ पर कवर करवाए जाएंगे। इसके साथ साथ 2000 प्लस एमसीक्यूज क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करवाई जाएगी और साथ ही साथ जो हमारे Physics में न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, केमिस्ट्री में जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर कवर करवाया जाएगा। कोर्स की प्राइस की अगर बात की जाए तो ये एक्चुअल प्राइस इसकी चार सौ रुपये है, लेकिन अगर आप 31 मई से पहले इस कोर्स से इनरोल होते हैं तो आपको इसमें दो सौ रुपये की छूट भी मिल जाएगी। इसके लिए क्या करना होगा, एक कोड यूज़ करना होगा न्यू 200। इस कोड का यूज़ करके आप दो सौ रुपये की छूट प्राप्त कर सकते हैं। तो ध्यान रखें कि ये कोर्स का जो प्राइस है, वो जो ऑफर है, वो आपको 31 मई तक ही मिलेगा। तो इसके लिए आप जल्द से जल्द इसमें इनरोल हो सकते हैं। इनरोल कैसे होना है, तो डाउनलोड करना होगा हमारा Official App, जो कि आपको Google Play Store पर मिलेगा। Google Play Store पर जाइएगा, सर्च कीजिएगा Maa Saraswati Classes, इस तरीके का लोगो होगा, उस ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, या फिर आपको इस ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा, तो वहां से भी जाकर के आप सीधे Google Play Store पर पहुंच सकते हैं और हमारे ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी उस पर रजिस्टर करनी होगी। जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे तो रजिस्ट्रेशन के बाद इस तरीके का इंटरफेस होम पेज ओपन हो जाएगा। होम पेज ओपन हो जाएगा तो कुछ इस तरीके की सारी इंफॉर्मेशन आपके सामने दिखेगी, जिसमें सबसे पहले जो बैनर शो होगा ये टेक्निकल कोर्स के लिए है, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, लेफ्ट स्वाइप करना है। लेफ्ट स्वाइप इस तरीके से आपको अपनी फिंगर से इसको स्वाइप कर लेना है, जिस एरो में यहाँ पर बनाया हुआ है। तो ऐसे ही आप यहाँ पर क्या करेंगे, लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट जो बैनर आपके सामने शो होगा वो ये वाला बैनर शो होगा, जिसमें general Science लिखा होगा। तो इसको ध्यान से देख लेना कि general Science लिखा हुआ है, तो ये बैनर शो होगा। फिर आपको इसी पर क्लिक कर लेना है, डायरेक्ट इसी पर क्लिक कर लेना, या फिर आप ये ना कर पाएँ तो फिर आप क्या करें कि स्टोर जो यहाँ पर टैब आपको दिख रहा है ना बीचों बीच, इस वाले टैब पर आप क्लिक करें। तो स्टोर वाले टैब पर क्लिक करेंगे तो फिर आपको इस तरीके का इंटरफेस शो होगा। इस तरीके का इंटरफेस शो होगा तो फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, यानी कि आप ऊपर की ओर अपनी स्क्रीन को फिंगर से चलाएंगे तो नीचे स्क्रॉल होता जाएगा। स्क्रॉल करेंगे तो स्क्रॉल करने के बाद इस तरीके के तीन कोर्सेस आपके सामने दिखेंगे, जिनमें general Science का जो कोर्स है वो ये है। इसमें स्टार्टिंग में लिखा होगा इसके टाइटल में general science theory plus MCQs course, जिसमें जो फी है वो 400 फी यहाँ पर शो हो रही होगी। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो फिर ये इंटरफेस आपके सामने दिखेगा इस तरीके का, जिसमें ये general Science लिखा हुआ बैनर शो होगा और यहाँ पर detail general science theory plus MCQs course लिखा हुआ होगा। इसकी ड्यूरेशन की बात करें तो ये लाइफ टाइम है, यानी आप इस कोर्स को लाइफ टाइम देख सकते हैं। इसके जो वीडियोस हैं वो लाइफ टाइम आप देख सकते हैं। न केवल आप DFCCIL में बल्कि रेलवे और एमपी पुलिस वगैरह जो एग्जाम में साइंस पूछी जाती है वहां पर भी ये पूरे तरीके से आपके साइंस के पोर्शन को कवर करेगा। तो आप बाकी के एग्जाम में भी इसकी हेल्प ले सकते हैं। तो इसके बाद क्या करना है, फिर आपको फिर से ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है, यानी कि नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। ऊपर की ओर फिंगर चलाएंगे तो नीचे स्क्रॉल हो जाएगा। नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कूपन कोड अवेलेबल का ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन आपको दिखेगा। इस ऑप्शन में आपको व्यू ऑल पर क्लिक कर लेना है। ये व्यू ऑल पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो व्यू ऑल पर क्लिक करते ही यहाँ पर कूपन्स जो अवेलेबल है वो आपके सामने शो हो जाएगा, जो कि 31 मई तक ही उपलब्ध है। इस पर आपको क्लिक करना है। कहाँ पर? अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ भी टाइप नहीं करना, सीधा सीधा अप्लाई वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका दो सौ रुपये का डिस्काउंट हो जाएगा। ये देखिए दो सौ रुपये का डिस्काउंट हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पर दो सौ रुपये अमाउंट पेएबल वाला शो करेगा। तो यहाँ पर बाय now के ऑप्शन में भी दो सौ रुपये का अमाउंट शो करेगा। फिर आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे, फिर इसके बाद पेमेंट जो मेथड है, बहुत सारे मेथड हैं, उसके माध्यम से आप पे कर पाएंगे और इस कोर्स को इनरोल कर पाएंगे। तो करना क्या है, Google Play Store पर जाना है, सर्च करना है हमारा ऐप Maa Saraswati Classes. इस तरीके का लोगो आपको दिखेगा, उसको इंस्टॉल कर लेना है। या फिर चाहे तो आप हमारे ऐप का जो लिंक है वो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से भी आप डायरेक्ट Google Play Store पर जा सकते हैं। तो इस कोर्स से अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो 31 मई ऑफर की लास्ट डेट है, तो ऑफर की लास्ट डेट को निकलने से पहले पहले आप इनरोल कर लीजिएगा, ताकि आपको इसमें दो सौ रुपये का जो डिस्काउंट है वो भी मिल सके। सो, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करना। सो, सो general science का पहला सब्जेक्ट है Physics, और Physics से हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं। Physics का पहला चैप्टर यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, units and measurement. Units and measurement की अगर बात की जाए तो अगर हम कुछ मेज़र करते हैं, कोई भी क्वांटिटी को मेज़र किया जाता है, फिजिकल क्वांटिटी को, तो उसके लिए कुछ रेफरेंस की ज़रूरत होती है कि उसको मेज़र किसमें करना है। उसी रेफरेंस को हम यूनिट कहते हैं। जैसे मान लीजिएगा उदाहरण के तौर पे अगर हमें कुछ वज़न तौलना है, कोई वेट अगर हमें मेज़र करना है, तो उसके लिए हमें कुछ रेफरेंस की ज़रूरत होगी, जैसे कि वो किलोग्राम में है, ग्राम में है, कि किस प्रकार की यूनिट उसके अंदर ली गई है। तो जब तक हमारे पास यूनिट नहीं होगी तब तक हम उसको मेज़र नहीं कर सकते हैं। ठीक वैसे ही जैसे अगर हमारे पास कोई डिस्टेंस है, उसको अगर हमें मेज़र करना है तो डिस्टेंस को मेज़र करने के लिए हमारे पास उसकी यूनिट होनी चाहिए, कुछ रेफरेंस होने चाहिए कि उस डिस्टेंस को हमें किलोमीटर में मेज़र करना है या मीटर में मेज़र करना है। तो ये सब चीज़ें इनको फिक्स किया गया है। तो इन्हीं सभी चीज़ों को हम इस चैप्टर में कवर करने वाले हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जानते हैं मेजरमेंट, नीड ऑफ मेजरमेंट यानी कि मापन की आवश्यकता। मेजरमेंट की आखिरकार ज़रूरत ही क्या पड़ी। तो देखिए, जब भी हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की बात करें, सबसे पहले तो हमें फिजिकल क्वांटिटी के बारे में जानना है कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है। वो क्वांटिटी यानी कि वो राशियां होती हैं जिनको मेज़र किया जा सकता है, जिनका मापन किया जा सकता है, उनको फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। जैसे अगर हम कोई वज़न तौलते हैं तो उसको माप सकते हैं, उसका मापन किया जा सकता है, इसलिए जो हमारा द्रव्यमान है वो एक फिजिकल क्वांटिटी होती है, यानी कि एक भौतिक राशि होती है। ठीक वैसे ही जैसे लंबाई है तो लंबाई को हम मेज़र कर सकते हैं, लंबाई को हम मेज़र कर सकते हैं, इसीलिए ये लंबाई क्या होगी, हमारी एक भौतिक राशि होगी। तो भौतिक राशि का सीधा सीधा सा जो डेफिनेशन है वो यही है कि अगर हम किसी फिजिकल क्वांटिटी को मेज़र कर सकते हैं तो उसको फिजिकल क्वांटिटी कहा जाता है। यानी कि किसी भी क्वांटिटी को अगर हम मेज़र कर सकते हैं तो उसको फिजिकल क्वांटिटी यानी कि भौतिक राशि कहा जाता है। अब जिनको हम मेज़र करते हैं तो उनके लिए जो रेफरेंस तय किए जाते हैं, जिन रेफरेंस में उनको नापा जाता है या मेज़र किया जाता है, उसको यूनिट कहा जाता है। तो देखिए, मापन की ज़रूरत क्यों पड़ी। जब भी हम किसी भी भौतिक राशि को देखते हैं, मान लीजिएगा अगर आप यहाँ पर एक छड़ को देख रहे हैं, एक ये छड़ है और एक ये छड़ है, तो आप इसको देख रहे हैं तो इसमें आप ये तो पता कर सकते हैं कि ये कौन सी छड़ ज़्यादा बड़ी है या ज़्यादा लंबी है, कौन सी छड़ छोटी है। इसमें आप इसका जो भी अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होगा उसको भी आप पता कर सकते हैं, उसको, उसका भी आप अनुमान लगा सकते हैं। तो इसमें हम सिर्फ अगर मापन की ज़रूरत की दृष्टि से अगर बात करें तो कोई भी जो फिजिकल क्वांटिटी है उससे जो भी हमारे पास ज्ञानेंद्रियां होती हैं, जैसे कि हमारी पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं, जैसे कि हमारी त्वचा हो गई, आँख, नाक, कान, यानी कि जो भी हमारे पास ज्ञानेंद्रियां हैं उनके माध्यम से केवल और केवल हम उनको उनका अनुमान लगा सकते हैं, उनकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकते। जैसे अगर इस छड़ की बात की जाए, ए छड़ की बात की जाए और बी छड़ की बात की जाए, और आपसे अगर दो छड़ दे दें, दे दी जाए और आपसे कहा जाए कि इसमें कौन सी छड़ बड़ी है, कौन सी छड़ छोटी है, तो आप देख करके तो इसको बता सकते हैं, लेकिन आपसे पूछा जाए एग्जैक्ट वैल्यू क्या है तो आप फिर इसको नहीं बता सकते, आप केवल और केवल इसका अनुमान लगा सकते हैं। तो मापन की आवश्यकता क्यों हुई? तो मनुष्य यानी कि हम लोग जो भी हैं, हमारी जो ज्ञानेंद्रियां हैं वो केवल और केवल फिजिकल क्वांटिटी का एक तुलनात्मक अध्ययन कर सकती हैं। तुलनात्मक अध्ययन करने का मतलब कि यहाँ पर ये तो बताया जा सकता है कि कौन सी छड़ छोटी है, कौन सी छड़ बड़ी है, लेकिन एग्जैक्ट अगर लंबाई पूछ ली जाए तो एग्जैक्ट लंबाई हम नहीं बता सकते। तो इसीलिए मापन की ज़रूरत हुई कि जो हमारे पास ज्ञानेंद्रियां हैं या जो भी मनुष्य की ज्ञानेंद्रियां होती हैं वो केवल और केवल इनका तुलनात्मक अध्ययन कर सकती हैं, इनका एक अनुमान बता सकती हैं। लेकिन अगर किसी भी राशि की हमें बिल्कुल एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए, एग्जैक्ट वैल्यू का मतलब कि उसका एग्जैक्ट मैग्नीट्यूड यानी कि परिमाण चाहिए। परिमाण से मतलब क्या है कि इसकी जो मैग्नीट्यूड है उससे संबंधित चीज़ें होती हैं। जैसे अगर कोई यहाँ पर आपके पास छड़ दे दी गई है तो उस अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी लंबाई क्या है तो फिर लंबाई इसका क्या कहलाएगा, मैग्नीट्यूड कहलाएगा। अगर इसका वजन पूछ लिया जाए तो आप वजन को क्या कहेंगे, इसका मैग्नीट्यूड कहेंगे। तो केवल ज्ञानेंद्रियां के द्वारा किसी भी भौतिक राशि के परिमाण यानी मैग्नीट्यूड की सही जानकारी प्राप्त करना संभव नहीं होता है। इसके लिए हमें मापन की ज़रूरत होती है और वे राशि जिनकी माप की जा सकती है यानी जिनको मेज़र किया जा सकता है उनको भौतिक राशि यानी कि फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। अब फिजिकल क्वांटिटी की अगर बात करें तो इनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। सबसे पहली जो फिजिकल क्वांटिटी होती है वो फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं जिनको मूल राशियां कहा जाता है। इसके बाद इनकी दूसरा जो पार्ट होता है जिसको हम व्युत्पन्न राशियां यानी कि डिराइव्ड क्वांटिटीज कहते हैं। तो यहां पर आपको ध्यान रखना होगा कि फिजिकल क्वांटिटी कितने टाइप की होती हैं, दो टाइप की होती हैं। सबसे पहला टाइप फंडामेंटल क्वांटिटीज और इसका सेकंड टाइप होती है डिराइव्ड क्वांटिटीज। सबसे पहले हम फंडामेंटल क्वांटिटीज की बात करते हैं। जैसे कि आप इसके नाम से भी समझ सकते हैं कि फंडामेंटल यानी कि मूल राशियां, ये खुद में अपने आप में पूर्ण है, इनको किसी और राशि की किसी और क्वांटिटी की ज़रूरत ही नहीं है। ना ही ये किसी और राशि पर डिपेंड करती हैं और ना ही ये मूल राशि जो इनके समकक्ष हैं उन राशियों पर भी ये डिपेंड नहीं करती हैं। अब यहाँ समझिएगा कि फंडामेंटल वे राशियां होती हैं, वे क्वांटिटी होती हैं जो एक दूसरे से कैसी होती हैं, स्वतंत्र होती हैं, एक दूसरे से फ्री होती हैं, उनको मूल राशि कहते हैं। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल की बात की जाए तो लंबाई, यहाँ पर अगर हम लंबाई की बात करें, ये आपकी मूल राशियों के अंतर्गत आती हैं। लंबाई हो गया, द्रव्यमान हो गया, समय, ताप, ज्योति तीव्रता, विद्युत धारा, पदार्थ की मात्रा, ये सभी की सभी मूल राशियों के अंतर्गत आती हैं। अब इन मूल राशियों को समझना कि अगर हमें कहीं पर कोई ज़रूरत आवश्यकता होती है, जैसे मान लीजिएगा सबसे पहले हम एक छड़ का ही एग्जाम्पल लेते हैं और ये छड़ हमने मेज़र की और इसकी जो लंबाई निकल के आई वो एक मीटर निकल के आई। अब ये लंबाई है, ये क्या है, क्वांटिटी है, इसका खुद का एक यूनिट भी होगा। क्या होगा, यूनिट भी होगा, जिसके रेफरेंस में हम मेजरमेंट कर पाते हैं। तो यूनिट, लंबाई का यूनिट क्या होता है, अगर ऐसा ही सिस्टम की बात करें तो वो मीटर में होता है, राइट। तो यहाँ पर एक छड़ को हमने मेजर किया और इसकी लंबाई कितनी निकली, मीटर में निकली। तो देखा आपने कि यहाँ पर मूल राशियां वे राशियां होती हैं जिनको दर्शाने के लिए किसी और राशि की जरूरत ही नहीं पड़ती, केवल और केवल ये अपने आप से ही अपनी पूरी जानकारी बताती हैं, यानी कि इनकी खुद की पहचान होती है, किसी और पर यह डिपेंड नहीं करती हैं। अगर यहाँ पर हम बात करें कि अब जैसे मीटर यहाँ पर लिखा, एक मीटर लिखा, तो ऐसा तो है नहीं कि एक मीटर मल्टीप्लाई यहाँ पर आपको द्रव्यमान यानी कि किलोग्राम को लिखना पड़ा, किलोग्राम को लिखना पड़ा, ऐसा तो है नहीं। तो ये दूसरे जो खुद की इनकी दूसरी और समकक्ष मूल राशियां हैं, इन पर भी ये डिपेंड नहीं करती, ये केवल स्वतंत्र होती हैं, पूरी तरीके से स्वतंत्र है। जो राशि आपको पूरी तरीके से स्वतंत्र दिख जाए उसको आप सीधे तौर पर कह सकते हैं कि ये मूल राशि है, ये आपकी फंडामेंटल क्वांटिटी है। ठीक वैसे ही मान लीजिएगा आप समय है, टाइम है, टाइम को हम सेकंड में मेजर करते हैं, वो भी किसमें, एसआई सिस्टम में। अब चाहे वो एसआई हो या कोई भी सिस्टम हो हमारा, हम टाइम को हमेशा सेकंड में ही मेजर करते आए हैं। तो यहाँ पर अगर हमें टाइम को मेजर करना है, मान लीजिएगा मुझे लिखना 45 सेकंड, तो यहाँ पर केवल एक ही राशि की ज़रूरत पड़ी और वो भी कौन सी, मूल राशि थी। अब इसके साथ साथ इसे किसी और राशि की ज़रूरत पड़ी ही नहीं है, तो इसीलिए इसको क्या कहा, फंडामेंटल क्वांटिटीज यानी कि मूल राशियाँ। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, मूल राशि क्या है, वे राशि जो एक दूसरे से पूरी तरीके से स्वतंत्र होती हैं और जिनकी खुद की पहचान होती है, ये किसी दूसरे पर निर्भर बिल्कुल भी नहीं होती हैं, इनको हम फंडामेंटल क्वांटिटीज कहते हैं। क्लियर। इसके बाद दूसरी जो क्वांटिटी होती है वो है हमारी ड्राइव्ड क्वांटिटी यानी कि व्युत्पन्न राशि। अब यहाँ पर जो ड्राइव्ड क्वांटिटी होती है, इसके नाम से भी आप जान पा रहे होंगे कि ड्राइव्ड है, इसको क्या किया गया है, ड्राइव किया गया है, यानी कि इसको ड्राइव्ड किया गया है। तो व्युत्पन्न राशियां यानी कि ड्राइव्ड क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती हैं जो कि मूल राशियों पर निर्भर करती हैं, जिनको मूल राशियों के माध्यम से ही दर्शाया जाता है, उनको व्युत्पन्न राशियां कहते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें तो ड्राइव्ड क्वांटिटीज के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि क्षेत्रफल, आयतन, चाल, त्वरण। अब यहाँ पर एक एक एग्जाम्पल को देखना। क्षेत्रफल की अगर बात करें तो इसके लिए जो फॉर्मूला यूज किया जाता है वो क्या है, लंबाई गुणे चौड़ाई, राइट। अब लंबाई अपने आप में लंबाई है। अब लंबाई का मान लीजिएगा एसआई सिस्टम में यहाँ पर हम यूनिट लेते हैं तो लंबाई का मात्रक क्या होता है, मीटर। क्लियर। अब चौड़ाई तो खुद आपने अपने आप में एक लंबाई ही है ना, तो यहाँ पर भी क्या जरूरत हुई, मीटर। यानी कि यहाँ पर दो मूल राशियों की जरूरत हुई। अब भले ही वो सेम है, सेम का मतलब एक जैसी है, यहाँ पर भी मीटर वहां पर भी मीटर, लेकिन यहाँ पर क्या है, दो हो गई हैं। अब दो मूल राशियां हो गई हैं, इसीलिए इनको कहा गया कि ये ड्राइव्ड यूनिट है, इनको दर्शाने के लिए हमें दो मूल राशियों की जरूरत पड़ी, है ना। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर। इसका जो यूनिट होगा, क्षेत्रफल का जो यूनिट होगा, जो मात्रक होगा, वो मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें दो मूल राशियों की जरूरत पड़ी, इसीलिए हमने इसको ड्राइव्ड क्वांटिटी यानी कि व्युत्पन्न राशि कहा। क्लियर। जैसे अब यहाँ पर आयतन है, तो अगर आप आयतन का भी देखें तब भी यहाँ पर क्या हो जाएगा कि ये भी आपकी जो फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं उससे मिलकर के ही इसका यूनिट आपके पास निकल के आएगा। जैसे यहाँ पर चाल है तो चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, यहाँ पर दूरी बटे समय। क्लियर। अब दूरी को हम कैसे डिनोट करते हैं, अगर ऐसा ही सिस्टम की बात करें तो मीटर में डिनोट करते हैं। इसको कैसे डिनोट करते हैं, तो इसको हम सेकंड में डिनोट करते हैं। तो अब आप देख रहे हैं ना कि यहाँ पर एक मूल राशि ये हमें ज़रूरत पड़ी और एक मूल राशि इसकी ज़रूरत पड़ी, इसीलिए हमें दो मूल राशियों की आवश्यकता पड़ी। इसी वजह से इसको क्या कहा, ड्राइव्ड यूनिट, क्योंकि ये ड्राइव की गई है। यहाँ पर इनका खुद का खुद की कोई पहचान नहीं है, बस इनको मूल राशियों के माध्यम से, मूल राशियों की मदद से इनको लिख दिया गया है, इसी वजह से ये आपकी व्युत्पन्न राशियाँ हो जाती हैं। तो क्लियर ये बात आपको कि मूल राशि क्या होती है, व्युत्पन्न राशि क्या होती है, ये आपको अब डाउट क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर जैसे हमने मूल राशियों के बारे में पढ़ा और व्युत्पन्न राशियों के बारे में पढ़ा, तो ये तो क्या थी, क्वांटिटी थी। अब इन क्वांटिटीज को जब हम मेजर करते हैं तो जिस रेफरेंस में मेजर किया जाता है, यानी कि कुछ ना कुछ हमें एक रेफरेंस देना होता है कि ये किस में मेजर की जा रही है, तो उसके लिए हमारे पास एक यूनिट होती है, यानी कि एक मात्रक होता है। जैसे कि अगर एसआई सिस्टम की बात करें तो लंबाई के लिए मीटर होगा, है ना, यहाँ पर द्रव्यमान के लिए किलोग्राम होगा, समय के लिए सेकंड होगा, तो केल्विन यहाँ पर ताप के लिए केल्विन हो जाएगा, ज्योति तीव्रता के लिए कैंडला हो जाएगा, विद्युत धारा के लिए यहाँ पर एम्पियर हो जाएगा और पदार्थ की मात्रा के लिए मोल हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पर आप जो लंबाई को हम मीटर में दर्शा रहे हैं, किलोग्राम को, द्रव्यमान को किलोग्राम में, समय को सेकंड में, ताप को केल्विन में, ज्योति तीव्रता को कैंडला में, विद्युत धारा को एम्पियर में, पदार्थ की मात्रा को मोल में, तो ये इनके क्या है, मात्रक है। क्लियर। अब जैसे हमारी दो मूल, दो प्रकार की राशियां थी, एक मूल राशि थी, एक व्युत्पन्न राशि थी, ठीक वैसे ही इनके दोनों के मात्रक भी दो प्रकार के हो जाएंगे, यानी कि फिजिकल जो क्वांटिटी है वो दो प्रकार की होंगी, तो फिर इनके जो यूनिट होंगे वो भी दो प्रकार से हो जाएंगे। तो यूनिट भी दो प्रकार के हो गए, मूल राशियों के लिए मूल मात्रक हो गए और व्युत्पन्न राशियों के लिए व्युत्पन्न मात्रक हो गए। यानी कि जो हमारी फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं उनके लिए फंडामेंटल यूनिट हो गए और ड्राइव्ड जो क्वांटिटी हैं उनके लिए ड्राइव्ड यूनिट हो जाते हैं। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई कि यूनिट कहाँ से आया, मात्रक कहाँ से आया। तो भैया ये मात्रक यहीं से आया है कि लंबाई को हम किसमें मेजर करेंगे, कुछ तो हमारे पास रेफरेंस हो होना चाहिए ना, कुछ तो उसको बताने के लिए ज़रूरत होगी ना हमें। तो ये उसी को बताने के लिए, उसके रेफरेंस के लिए यहाँ पर जो यूनिट का यूज़ किया गया वो उसकी पहचान को बताते हैं। अब यहाँ पर हम मात्रकों की बात करें तो वो भी दो प्रकार के हो जाते हैं, मूल मात्रक हो जाते हैं और व्युत्पन्न मात्रक हो जाते हैं। मूल मात्रक का भी वही कंसेप्ट हो जाता है जैसे मूल राशियों का था कि मूल मात्रक खुद से कैसे होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, एक दूसरे से भी स्वतंत्र होते हैं और अपने आप में ये पूर्ण होते हैं। इनको दर्शाने के लिए किसी और यूनिट की ज़रूरत ही नहीं होती, ये खुद से ही अपनी पहचान को बताते हैं। जैसे कि अगर बात की जाए कि लंबाई है तो लंबाई का जो मूल मात्रक है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर हम एसआई सिस्टम में बात करें तो मीटर, केवल एक की जरूरत पड़ी, किसी और की जरूरत ही नहीं पड़ी, बस मीटर की जरूरत। किलोग्राम की बात करें और द्रव्यमान की बात करें तो इसको बस किलोग्राम में इसने डिनोट किया। इसके बाद समय की बात करें तो ये सेकंड में, बस इतनी ही आवश्यकता हुई, इसके बाद हमें किसी अन्य मात्रक की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो मूल मात्रक बेमात्रक जो एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं, यानी कि एक दूसरे में इनको बदला नहीं जा सकता और जिनका एक दूसरे से कोई संबंध भी नहीं होता है, उनको हम मूल मात्रक कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर। अब इसके बाद सेकंड जो टाइप होता है मात्रकों का, वो होते हैं व्युत्पन्न मात्रक। व्युत्पन्न मात्रक वैसे ही इनका कंसेप्ट हो जाएगा, जैसे कि हमारी ड्राइव्ड क्वांटिटीज थी, ठीक वैसे ही ड्राइव्ड यूनिट्स भी हो जाएंगे कि ड्राइव्ड यूनिट्स वे मात्रक होते हैं जो मूल मात्रकों पर निर्भर करते हैं और इनको दर्शाने के लिए हमें मूल मात्रकों की ही ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मूल मात्रक की, तो बेमात्रक जो एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं होते हैं और इनको मूल मात्रकों के माध्यम से प्राप्त किया जाता है, इसीलिए इनको हम व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। जैसे कि ये क्षेत्रफल है, अब क्षेत्रफल को कैसे डिनोट किया जाएगा? क्षेत्रफल के लिए जो फॉर्मूला होता है वो लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। अब लंबाई तो खुद में एक लंबाई है जिसको हम मीटर में डिनोट कर सकते हैं, चौड़ाई भी मीटर है तो इसको मीटर में डिनोट किया जा सकता है, तो इसका मूल मात्रक क्या निकल के आया, मीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर भले ही ये आपका एक मूल मात्रक है, लेकिन ये दो बार यूज हुआ है, यहाँ पर सिर्फ आपको एक बार ही ज़रूरत थी और कितनी और किसी भी मात्रक की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन यहाँ पर एक से ज़्यादा बार, भले ही एक ही प्रकार का मूल मात्रक है पर एक से ज़्यादा बार आपको ज़रूरत हुई है, इसीलिए इसको ड्राइव्ड यूनिट कहा जाता है। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी कि फंडामेंटल यूनिट्स क्या होते हैं, ड्राइव्ड यूनिट्स क्या होते हैं।
अब बात करते हैं कि सिस्टम ऑफ यूनिट यानी कि मात्रक की पद्धतियां। अगर मात्रक की पद्धति की बात की जाए तो जैसे कि एक तरीके से बहुत टाइम तक अलग-अलग सिस्टम यूनिट का जो सिस्टम है वो फॉलो किया गया। तो इसके लिए जो चार पद्धतियां हैं वो यूज की जाती थी। सबसे पहले जो पद्धति यूज अगर हम बात करें तो ये एमकेएस है, सीजीएस है, एफपीएस है और एसआई है। एक एक करके इनके बारे में जान लेते हैं कि ये क्या है। एमकेएस सिस्टम की अगर बात की जाए तो ये कुछ भी नहीं, मीटर को यहाँ पर सॉरी लंबाई को मीटर में मेजर किया जाता था, यानी कि इसका यूनिट जो है वो मीटर यूज किया जाता था एमकेएस सिस्टम में। द्रव्यमान को किलोग्राम यूनिट यूज किया जाता था और समय का यूनिट सेकंड यूज किया जाता था। तो बस इसीलिए इसको एमकेएस सिस्टम कहा गया। यानी कि यहाँ पर लंबाई का एम हो, लंबाई का जो यूनिट था मीटर उसका एम हो गया, द्रव्यमान का जो यूनिट था किलोग्राम उसका के हो गया और समय का जो यूनिट था सेकंड उसका एस हो गया। तो इससे मिलकर के बना एम के एस। तो इसको एम के एस सिस्टम कहा गया। हालांकि जो एम के एस सिस्टम है वो लगभग लगभग एस I system के जैसे ही थी। फिर इसके बाद एक नेक्स्ट हमारी जो सिस्टम यूज की जाती थी वो है CGS system. CGS system में क्या होता था कि लंबाई का जो यूनिट था वो सेंटीमीटर यूज किया जाता था। लंबाई का यूनिट कौन सा? सेंटीमीटर। और द्रव्यमान का जो यूनिट था वो क्या यूज किया जाता था? ग्राम। समय का जो यूनिट था वो क्या यूज किया जाता था? सेकंड। तो इस तरीके से यहाँ पर लंबाई के यूनिट के लिए सेंटीमीटर, द्रव्यमान के यूनिट के लिए ग्राम और सेकंड जो है वो समय के यूनिट के लिए यूज किया गया। तो क्या बन गया आपका? सी जी एस। तो इसीलिए इसको सी जी एस सिस्टम कहा गया। तो इसको याद करना भी बड़ा आसान है कि आप इनके जो लंबाई, द्रव्यमान और जो समय के यूनिट हैं उनके फर्स्ट लेटर को अगर आप जोड़ देते हैं तो आपका सिस्टम बनके तैयार होता है। और इस तरीके से अगर एग्जाम में पूछा जाए कि सीजीएस सिस्टम में लंबाई को किस मात्रक से डिनोट किया जाता था तो आप आसानी से इसका आंसर निकाल पाएंगे कि सेंटीमीटर में इसको डिनोट किया जाता था। अब बात करते हैं एफपीएस सिस्टम की। एफपीएस सिस्टम में क्या होता था कि लंबाई का जो यूनिट यूज किया जाता था वो फुट था, फुट था, ठीक है। द्रव्यमान का जो यूनिट था वो पाउंड था और समय का जो यूनिट था वो सेकंड था। तो यहां पर फुट, पाउंड और सेकंड, तो इस तरीके से बना F P S. F P S ये आपका सिस्टम बनके तैयार हुआ। इसके बाद जो अगला सिस्टम आया वो एसआई सिस्टम आया। तो यानी कि अभी आपने तीन प्रकार के सिस्टम देखे और तीन प्रकार के सिस्टम कौन-कौन से थे? एक था आपका सीजीएस, एक था आपका एफपीएस और एक था एमकेएस। और इन सिस्टम में डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटी के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यूनिट्स का यूज किया जाता था। जैसे अगर हम लंबाई की ही बात करें, लेंथ की बात की जाए, तो यहाँ पर सीजीएस में सेंटीमीटर, एफपीएस में पाउंड और एमकेएस में मीटर। तो ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हो जाती थी। यानी कि जो अलग-अलग कंट्री थे वो क्या करते थे, अलग-अलग जो मेजरमेंट सिस्टम है उनका यूज़ किया करते थे। अब मान लीजिएगा कि ये अपना इंडिया है, किसी अन्य कंट्री से कुछ सामान आता है, ठीक है, कुछ वजन में कुछ सामान आया और उस कंट्री ने क्या किया, जैसे ब्रिटेन है, ब्रिटेन में जो यूज़ किया जाता था वो एफपीएस सिस्टम यूज़ किया जाता था और हमारे इंडिया में एमकेएस सिस्टम यूज़ किया जाता था। अब ब्रिटेन मान लीजिएगा कुछ आपके पास वजन में सामान आया, कुछ जैसे कि यहीं से भेजा, मान लो यहाँ से अनाज भेजा गया, अपने इंडिया से क्या भेजा गया, अनाज भेजा गया। अब अपने इंडिया में क्या यूज़ किया जाता है, एमकेएस। तो अपन इसका जब वजन तौलेंगे तो किस में तौलेंगे, किलोग्राम में, क्योंकि अपने यहाँ एमकेएस यूज़ किया जा रहा है और वजन यानी द्रव्यमान के लिए किलोग्राम यूज किया जाता है। अब ये ब्रिटेन में पहुंचा तो इसी अनाज को उन्होंने किस में यूज किया, पाउंड में तौला। किस में तौला, पाउंड में, क्योंकि वहां पर ब्रिटेन में एफपीएस सिस्टम यूज की जाती थी और वहां पर द्रव्यमान के लिए कौन सा यूनिट यूज किया जाता था, पाउंड यूज किया जाता था। तो वहां पर उन लोगों ने पाउंड में यूज तौला, यहाँ पर किलोग्राम में। तो ये डिफरेंस क्रिएट हो गया यहाँ पर। अब डिफरेंस हो गया, अब किसका किस तरीके से माना जाए ये नहीं कहा जा सकता। तो इसीलिए एक ज़रूरत ऐसी पड़ी कि इंटरनेशनली एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए जिसको पूरा वर्ल्ड यूज करे, जिससे जो यहाँ पर आपके जो पैरामीटर इस तरीके से बदल जाते थे वो ना बदलें, सभी जगह एक जैसा मेजरमेंट सिस्टम रहे ताकि जो सिस्टम है उसको सही तरीके से चलाया जा सके। तो इसके लिए सिस्टम आता है एसआई सिस्टम। एसआई सिस्टम जो है वो एक मीटिंग कंडक्ट की जाती है और उसमें इस एसआई सिस्टम को बनाया जाता है। फ्रांस में मीटिंग कंडक्ट होती है। हालांकि वो चीज़ें आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी नहीं है, इसलिए उन सब चीज़ों को मैंने यहाँ नहीं लिखा है, सिर्फ वही चीज़ें बताई जा रही हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड तैयार किया गया इसमें कुल सेवन यहाँ पर फंडामेंटल क्वांटिटी को रखा गया और इसके साथ साथ दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटी को रखा गया, जिस जो कि ये पद्धति जो थी एसआई सिस्टम जो था वो लगभग एमकेएस सिस्टम के जैसा ही था। इसमें जो भी चीज़ें यूज़ की जाती थी वो सबकी सब एमकेएस जैसी ही यूज़ की जाती थी। तो ध्यान रखना कि एसआई सिस्टम में कुल कितनी मूल राशियां हैं, सात मूल राशियां हैं। कितनी हैं, सात हैं। और इसके साथ साथ इसकी दो सप्लीमेंट्री यूनिट भी है, यानी कि दो पूरक राशियां भी हैं। तो इन पॉइंट्स को आप ध्यान रखें। तो आइए एक एक करके इनके बारे में जान लेते हैं कि सात मूल राशियां कौन हैं, उनके मात्रक क्या हैं और उनके संकेत क्या हैं, कि उनको किस तरीके के संकेतों से दर्शाया जाता है।
तो यहाँ पर ये सात मूल राशियां हैं, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अगर आपको याद नहीं है तो इनको अभी के अभी याद करें, है ना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके एग्जाम के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लंबाई की। लंबाई के लिए जो एसआई यूनिट रखा गया वो था मीटर, और मीटर को डिनोट किया जाता है स्मॉल एम में। कभी भी कैपिटल एम में डिनोट नहीं किया जाता है, स्मॉल एम में ही डिनोट किया जाता है। अगर अच्छे तरीके से इसको चेक किया जाए और कभी आपने इसको कैपिटल एम में लिख दिया तो वो आपका आंसर गलत माना जाएगा। तो ध्यान रखना कि इसको स्मॉल एम में, कई बार एग्जाम में इस चीज़ को बहुत ही बारीकी से पूछने की अगर कोशिश की जाए तो पूछ भी लिया जाता है कि जो मीटर है उसका मात्रक किस तरीके से उसके सिंबल का यूज़ किया जाता है, कैपिटल एम यूज़ किया जाता है या एम यूज़ किया जाता है। तो गलती कभी इसमें नहीं करना। तो लंबाई के लिए मीटर है और इसका जो सिंबल है वो स्मॉल एम है। द्रव्यमान के लिए किलोग्राम का यूज़ किया जाता है, यानी कि एसआई सिस्टम में किलोग्राम का यूज़ किया जाता है, जिसके लिए जो यूनिट सिंबल है वो स्मॉल केजी है। इसके बाद समय के लिए सेकंड यूनिट यूज़ की जाती है और सेकंड के लिए जो सिंबल होता है वो केवल एस होता है। कभी भी एस ई सी इस तरीके का सिंबल नहीं होता है, केवल और केवल स्मॉल एस का यूज़ किया जाता है। टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर को केल्विन में मेजर किया जाता है, यानी इसके लिए जो यूनिट होती है वो केल्विन होती है और इसके लिए जो सिंबल होता है वो होता है यहाँ पर के, कैसा, स्मॉल के होता है ये। ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता की बात की जाए तो इसके लिए जो सिंबल यानी यूनिट होती है वो कैंडला होती है और इसके लिए जो सिंबल यूज किया जाता है वो स्मॉल सी डी यूज किया जाता है। कभी भी कैपिटल सी डी यूज मत कर देना, हमेशा इसको स्मॉल सी डी में ही यूज किया जाता है। अगर इसको इस तरीके से लिखा जाए कैपिटल सी और स्मॉल डी, तो ये कैडमियम का सिंबल बन जाता है। जो आपकी पीरियोडिक टेबल है उसमें कैडमियम का जो सिंबल होता है वो कैपिटल सी और स्मॉल डी होता है। तो ये सिंबल आपका किसका होता है, कैडमियम का होता है। यहाँ पर कैंडला की बात की गई है तो दोनों के लिए स्मॉल में सी और डी का यूज किया जाता है। इसके बाद अगली जो क्वांटिटी होती है वो है विद्युत धारा, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट, जिसके लिए जो एम्पियर सॉरी यूनिट होती है वो एम्पियर होती है और एम्पियर को हमेशा इस तरीके से डिनोट किया जाता है। फिर आती है आपकी पदार्थ की मात्रा। पदार्थ की मात्रा को मोल में मेजर किया, आ, मोल में इसका मात्रक होता है मोल, मोल इस तरीके से मोल में होता है और यहाँ पर जो इसका सिंबल होता है वो एम ओ एल, ये सिंबल यूज किया जाता है। तो ये सात की सात मूल राशियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, याद नहीं है तो अभी इनको याद कीजिएगा, इनके मात्रक याद कीजिएगा, इनके संकेत याद कीजिएगा। तो ये सात आपकी मूल राशियां हो गई। इसके साथ साथ अब दो सप्लीमेंट्री यूनिट का भी यूज किया जाता है एसआई सिस्टम में ही, क्योंकि इनकी ज़रूरत आवश्यकता हुई तो इसलिए फिर इनकी यूनिट को बनाया गया और इनको एक्स्ट्रा में जोड़ा गया, इसी वजह से इनको सप्लीमेंट्री यूनिट कहा जाता है। अब अगर कोई एंगल मेजर करना होता है तो एंगल के लिए एसआई जो यूनिट होती है वो रेडियन होती है, इसके लिए सिंबल जो होता है वो रेडियन ही होता है।
अगर हम यहाँ पर घन कोण की बात करें तो इसके लिए जो मात्रक होता है वो स्टेरेडियन होता है और सिंबल इसके लिए स्टेरेडियन यूज किया जाता है। तो ये आपकी कुल सात मूल राशियां हैं और इनके साथ साथ दो इनकी सप्लीमेंट्री यूनिट्स भी हैं, तो इनको आप जरूर याद करें। अब इसके बाद हम बात करते हैं अपने सफिक्स और प्रीफिक्स की, यानी कि प्रीफिक्स की बात करते हैं कि प्रीफिक्स क्या होता है और क्यों यूज किया जाता है। अब सपोज कीजिएगा, मान लीजिएगा अगर आपने कोई वजन तोला, कोई वजन आपने मेजर किया, या वजन ही नहीं लंबाई की बात कर लेते हैं, कोई बहुत आपने लंबाई को मेजर किया, जैसे मान लीजिएगा प्रकाश वर्ष की ही बात की जाए तो एक प्रकाश वर्ष nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर होता है ये। अब अगर इसको हम नॉर्मली लिखें तो कैसे लिख सकते हैं, नाइन फोर सिक्स, इसके अलावा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरह, ये इस तरीके से लिखना होगा। अगर हम इसको ओपनली लिखते हैं तो ये हमें इस तरीके से लिखना होता है। अब ये तरीका देखिए और ये एक तरीका ये देखिए, आपको कौन सा तरीका बेहतर लग रहा है? सीधी सी बात है, हमें ये तरीका बेहतर लगेगा और साइंटिस्ट जो हैं उनको भी यही तरीका बेहतर लगता है, क्योंकि इसको लिखने में आप देख रहे होंगे बहुत ही अजीब तरीके की आपको इस तरीके की चीज़ें दिख रही हैं, जिसको कैलकुलेट करना यानी कि इसको रीड करना भी इतना कंफर्टेबल नहीं होता है। तो इसके लिए अब हमने क्या यूज़ किया, टेन की पावर फिफ्टीन, टेन की पावर क्या यूज़ किया, फिफ्टीन यूज़ किया। भाई इसकी जगह जीरो की जगह हमने क्या किया, इसको फिफ्टीन यूज़ कर लिया और दशमलव एक खिसका लिया, तो यहाँ पर दो और हमारे पास पावर आ गई। तो इस तरीके से टेन की पावर थर्टीन के बाद ये टेन की पावर फिफ्टीन यहाँ पर बन जाती हैं। क्लियर? तो इस तरीके से अब हमें जब यूनिट्स हमारी कोई भी कैलकुलेशन के बाद इतनी लंबी वैल्यू निकल के आती है तो फिर उसको हमें पावर में डिनोट करना होता है, पावर में लिखने के लिए, क्योंकि ये साइंटिफिक तरीका होता है किसी भी चीज़ को लिखने का कि उसको हमें कैसे शो करना है। आप इसको कंपेयर करेंगे और इसको कंपेयर करेंगे तो आपको ये चीज़ ज़्यादा बेटर लगेगी, ये देखने में भी बेटर होगी, इसको पढ़ना भी आसान होगा और इस तरीके की चीज़ें ही यूज़ की जाती हैं। तो इसके लिए फिर प्रीफिक्स जैसे सिस्टम का यूज़ किया गया कि प्रीफिक्स क्या होता है। अब प्रीफिक्स को समझिएगा। और हम जानते हैं ये प्रीफिक्स जो हमारी फिजिक्स में यूज़ किए जाते हैं जब भी कोई कैलकुलेशन की जाती है और जो वैल्यू निकल के आती है और काफ़ी ज़्यादा वैल्यू होती है उसकी, तो फिर हम इन प्रीफिक्स का यूज़ करते हैं। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले बताया कि जब हम लाइट ईयर का प्रीफिक्स की अगर बात करें तो उसमें टेन की पावर फिफ्टीन होता है और टेन की पावर फिफ्टीन में ये कैसे में होता है, मीटर में होता है। तो हम इसको टेन की पावर फिफ्टीन कुछ इस तरीके से भी बोल सकते हैं, नाइन पॉइंट फोर सिक्स पेटा, क्योंकि टेन की पावर फिफ्टीन को पेटा कहा जाता है, ये आप देख पा रहे होंगे, और इसे पी से डिनोट किया जाता है। तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके सामने यहाँ पर वैल्यूज़ हैं, इनको देखते हैं। सबसे पहले टेन की पावर वन अगर हम लिखते हैं तो उसको हम डेका कहते हैं, इसको डी ए से डिनोट किया जाता है। टेन की पावर टू को हेक्टो कहा जाता है, इसको एच से डिनोट किया जाता है। टेन की पावर थ्री है तो इसको किलो कहा जाता है, इसके लिए के सिंबल यूज़ किया जाता है। टेन की पावर सिक्स है तो इसको मेगा कहा जाता है, इसके लिए एम सिंबल यूज़ किया जाता है। टेन की पावर नाइन है तो इसको गीगा कहा जाता है, जिसके लिए जी सिंबल यूज़ किया जाता है। टेन की पावर ट्वेल्व है तो इसको टेरा कहा जाता है, इसके लिए टी सिंबल यूज़ किया जाता है। टेन की पावर फिफ्टीन है तो इसके लिए पेटा यूज़ किया जाता है, इसके लिए सिंबल पी होता है। और टेन की पावर एटीन है तो इसके लिए एक्सा कहा जाता है, इसकी पावर ई होती है। तो अब इसको याद कैसे करें? याद करने का एक सिंपल सा तरीका है, आप नीचे से ऊपर की ओर पढ़ते जाएं, क्योंकि यहाँ पर जो पावर है वो नीचे से ऊपर की ओर बढ़ रही हैं। तो आप इनको एक सेंटेंस में बोल सकते हैं, deca hecto kilo mega giga tera peta hexa, deca hecto kilo mega giga tera peta hexa, इस तरीके से। इसके बाद फिर आपको देखना है कि टेन की पावर वन, टेन की पावर टू और टेन की पावर थ्री, यहाँ तक तो वन टू थ्री हो रहा है। इसके बाद हर में पावर तीन जुड़ रही है, यानी कि टेन की पावर थ्री के बाद तीन जोड़ दें हम तो टेन की पावर सिक्स हो जाएगी। इसमें अगर हम तीन और जोड़ दें तो टेन की पावर नाइन हो जाएगी। इसमें अगर तीन और जोड़ दिया जाए तो टेन की पावर ट्वेल्व हो जाएगी। तीन और जोड़ दिया जाए तो फिफ्टीन हो जाएगी और तीन और जोड़ दिया जाए तो ये एटीन हो जाएगी। हमारे लिए इतनी ही ज़रूरत है इस एग्ज़ाम के इंपॉर्टेंट के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, इससे भी ज़्यादा होती हैं लेकिन उनको ज़्यादातर यूज़ नहीं किया जाता है, ज़्यादातर वैल्यू बस इसी कैटेगरी के अंतर्गत आ जाती हैं। तो आपने जब भी देखा होगा कि कई बार जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ना, तो क्वेश्चन में कुछ इस तरीके की वैल्यूज़ लिखी हुई होती हैं, जैसे वहाँ पर लिखा हुआ है एक हज़ार किलोग्राम, तो हम अब जब इसको सॉल्व करते हैं तो इसको टेन की पावर थ्री किलोग्राम इस तरीके से बोल सकते हैं, यानी कि इसके आगे वन को मल्टीप्लाई कर देंगे और टेन की पावर थ्री इस तरीके से इसको लिखा जाएगा। तो ये एक साइंटिफिक तरीका होता है हमारी फिजिक्स की जो कैलकुलेशन है, जो वैल्यू निकल के आ रही है उसको शो करने के लिए। तो ये इनके सिंबल्स हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं ये, तो इनको आप अच्छे तरीके से याद करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपके लिए। तो ये अभी हमने प्रीफिक्स देखे कैसे, जिनकी पावर जो थी वो पॉजिटिव में थी। अब कुछ वैल्यूज़ ऐसी भी होती हैं, यहाँ पर अगर हम बात करें तो कुछ वैल्यूज़ ऐसी भी होती हैं जो कि माइनस में होती हैं। माइनस में होने का मतलब कि जैसे अगर हम मान लीजिएगा अपने इसकी बात कर लें, जैसे एक नॉर्मल सी बात की जाए कि एंगस्ट्रॉम, एक एंगस्ट्रॉम कितना होता है, तो एक एंगस्ट्रॉम की वैल्यू होती है टेन की पावर माइनस टेन मीटर, ये एंगस्ट्रॉम होता है। अब यहाँ पर टेन की पावर माइनस टेन मीटर ये आपके सामने वैल्यू होकर के आई है, तो ये कैसी वैल्यू है, माइनस में। अगर हम इसको उस तरीके से लिखें जिस तरीके से हम नॉर्मली लिखते हैं, तो इसके लिए हमें ज़ीरो दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ सॉरी नौ, दस, कुछ इस तरीके से लिखना होगा। तो ये ज़्यादा बेटर होगा हमारे लिए कि ये ज़्यादा बेटर होगा। डेफिनेटली ये हमारे लिए ज़्यादा बेटर होगा और यही इसका साइंटिफिक तरीका होता है इस वैल्यू को शो करने का। तो फिर इसके लिए जो प्रीफिक्स यूज हुए, अभी हमने जो प्रीफिक्स पढ़े वो कैसे थे, पॉजिटिव पावर वाले थे। अब यहाँ पर हम नेगेटिव पावर वाले प्रीफिक्स को देख लेते हैं। तो इनके लिए अलग-अलग नाम है और इनके लिए सिंबल्स भी अलग-अलग हैं। तो इनकी वैल्यूज़ को देखते हैं। तो इसको आप कैसे याद रखें, deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, atto. कुछ इस तरीके से एक सेंटेंस आप बना लें, इसको दो तीन बार आप याद करें तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। Deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, atto, इस तरीके से। अब यहाँ पर स्टार्टिंग करनी है आपको 10 की पावर माइनस वन से। तो डेसी के लिए 10 की पावर माइनस वन, सेंटी के लिए 10 की पावर माइनस टू, मिली के लिए 10 की पावर माइनस थ्री, माइक्रो के लिए 10 की पावर माइनस सिक्स, नैनो के लिए 10 की पावर माइनस नाइन, पीको के लिए 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, फेमटो के लिए 10 की पावर माइनस फिफ्टीन और एटो के लिए 10 की पावर माइनस एटीन। ये वैल्यूज होती हैं। तो यहाँ तक वन टू थ्री तक तो आपको ज्यों का त्यों वन टू थ्री से रखना है। इसके बाद हर में आपको तीन को एक्स्ट्रा जोड़ते जाना है। तो तीन, इसके बाद माइनस सिक्स, फिर आप तीन जोड़ेंगे तो टेन की पावर माइनस नाइन, फिर तीन जोड़ेंगे तो टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, फिर तीन जोड़ेंगे तो फिफ्टीन और फिर जोड़ेंगे तो एटीन। इनके सिंबल आप देख सकते हैं। एटो के लिए जो सिंबल यूज किया जाता है वो ए, फेमटो के लिए एफ, पीको के लिए पी, नैनो के लिए एन, माइक्रो के लिए म्यू, मिली के लिए एम, सेंटी के लिए सी और डेसी के लिए डी। तो ये प्रीफिक्स होते हैं माइनस की पावर्स वाली वैल्यूज के लिए। तो इनको भी आप याद करें, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में अक्सर पूछी जाती है। अब बात करते हैं हम दूरी के बड़े मात्रकों की, यानी कि जो डिस्टेंस है उसके लिए जो बड़े मात्रक यूज किए जाते हैं उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं खगोलीय यूनिट की, यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। खगोलीय यूनिट क्या होती है? जो हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी से सूरज के बीच की जो दूरी है उसको एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है। ये तो इसकी डेफिनेशन होती है। अब इसकी वैल्यू कितनी होती है, तो इसकी वैल्यू आपको याद रखना होगा, ये बहुत बार एग्जाम में चीज़ें पूछी गई हैं तो इनको आप ज़रूर याद रखें। एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, one point four nine six into ten की पावर इलेवन मीटर। कितनी होती है, टेन की पावर इलेवन मीटर, ये इसकी वैल्यू होती है। इसको अगर कुछ एग्जाम में थोड़ा सा इसको घुमाने की कोशिश की जाए तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं one point four nine six into ten की पावर एट किलोमीटर, एट किलोमीटर, क्योंकि मीटर को अब किलोमीटर में चेंज कर दिया है तो तीन पावर यहाँ पर कम हो जाएंगी, क्योंकि किलो को हम टेन की पावर थ्री से डिनोट करते हैं, टेन की पावर थ्री से डिनोट करते हैं। जब मीटर की जगह किलोमीटर लिखा जाएगा तो तीन पावर को और कम किया जाएगा, तो इस वैल्यू को ऐसे भी लिखा जा सकता है। तो ये भी आप अच्छे से याद करें कि एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो बराबर होता है वो one point four nine six into ten की पावर इलेवन मीटर के बराबर होता है।
इसके बाद सेकंड जो दूरी का बड़ा मात्रक होता है वो है लाइट ईयर। लाइट ईयर यानी कि प्रकाश वर्ष। एक क्वेश्चन तो यही पूछा जाता है कि जो लाइट ईयर यानी कि प्रकाश वर्ष है ये किसका मात्रक होता है, तो ये होता है दूरी का। सेकंड यहाँ पर प्रकाश वर्ष की अगर बात की जाए तो एक यानी कि प्रकाश के माध्यम से यानी कि प्रकाश के द्वारा एक ईयर में कितनी दूरी तय की गई है ये उस वैल्यू को शो करता है। यानी कि लाइट जो है एक साल में कितनी दूरी तय करती है इसको हम लाइट ईयर कहते हैं। इसकी वैल्यू कितनी होती है, तो एक लाइट ईयर की जो वैल्यू होती है वो होती है 9.46 इंटू टेन की पावर 15 मीटर। ये वैल्यू होती है 9.46 इंटू टेन की पावर 15 मीटर। अगर इसको और मॉडिफाई करके लिखा जाए तो किलोमीटर में भी लिखा जा सकता है, तो इसके लिए तीन पावर कम करनी होगी हमें, तो ये वैल्यू हो जाएगी 9.46 इंटू टेन की पावर 12 किलोमीटर। इसके बाद अगला जो यूनिट होता है वो होता है पारसेक। पारसेक की अगर बात करें तो एक पारसेक बराबर कितना होता है, 3.08 मल्टीप्लाई टेन की पावर 16 मीटर। तो ये वैल्यू आप याद रखें कि एक पारसेक बराबर 3.08 इंटू टेन की पावर 16 मीटर। इसके साथ साथ एक पारसेक बराबर 3.26 लाइट ईयर भी होता है, यानी कि एक पारसेक किसके बराबर होता है, 3.26 लाइट ईयर के बराबर भी होता है। अगर हम 3.08 मल्टीप्लाई 10 की पावर 16 में लाइट ईयर को डिवाइड कर दें 9.46 इंटू टेन की पावर 15, तो ये 15 से एक यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, ज़ीरो बचेगा, तो यहाँ पर हो जाएगा 30.80 और यहाँ पर 9.46। जब इसको हम डिवाइड करेंगे तो ये लगभग आपका 3, मान लीजिएगा यहाँ पर ये 30 लिखा है, एक जनरली आप एग्जांपल से समझ लें कि ये 30 लिखा है और ये 10 लिखा है, तो ये लगभग कितना आ रहा है, 3 आ रहा है। तो अगर हम इस वैल्यू को एक दूसरे से डिवाइड करें तो ये 3.26 के बराबर वैल्यू निकल के आती है, है ना। यहाँ तो हमने राउंड फिगर में निकाल के देख लिया कि हाँ ये 3 आ रहा है, तो ये इससे ज़्यादा ही होगी ये वैल्यू। तो यहाँ पर 3.26 लाइट ईयर ये आपका आंसर यहाँ पर निकल के आता। तो ये सभी जो आपको यूनिट बताए गए हैं, जितने भी वैल्यूज़ बताई हैं, इनको याद करें, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अब बात करते हैं हम दूरी के छोटे मात्रकों के लिए कि डिस्टेंस के लिए जो छोटे मात्रक यूज़ किए जाते हैं, जैसे ये जो मात्रक थे ये तो काफ़ी बड़े मात्रक थे, जैसे कि कुछ जो ब्रह्मांड में कुछ ग्रह हैं उनकी दूरी को मेज़र करना, है ना। अब दूरी के छोटे मात्रक जैसे छोटे-छोटे कुछ यूनिट्स होते हैं, जैसे कि जो आपका एटम हो गया, एटम की रेडियस कैसे मेजर करनी है, है ना। तो इनके लिए छोटे मात्रकों की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए छोटे मात्रक निर्धारित किए गए। तो सबसे पहले वन माइक्रोन की बात करते हैं। वन माइक्रोन जो बराबर होता है वो होता है टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर। कितना? टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर।
इसको अगर सेंटीमीटर में लिखें तो फिर ये टेन की पावर माइनस फोर सेंटीमीटर हो जाएगा, और अगर इसको हम मिलीमीटर में लिखें तो ये टेन की पावर माइनस थ्री मिलीमीटर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम क्या है? इसके माध्यम से हम जो वेवलेंथ होती है, जो वेवलेंथ है कुछ इस तरीके की जो वेवलेंथ होती है, उसको मेजर करने के लिए एंगस्ट्रॉम यूनिट का यूज किया जाता है। तो एक एंगस्ट्रॉम किसके बराबर होता है? One angstrom is equal to ten की पावर माइनस टेन मीटर। ये मीटर में है, अगर हम इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो फिर ये टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इन दोनों वैल्यूज को याद रखें। इसके बाद एक माइक्रोन जो बराबर होता है वो कितने एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है? दस हजार एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है। तो एक माइक्रोन is equal to दस हजार एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है ये वैल्यू। और एक एंगस्ट्रॉम अगर इसको नैनोमीटर में हम देखें तो एक एंगस्ट्रॉम बराबर हो जाएगा टेन की पावर माइनस वन नैनोमीटर, या फिर एक नैनोमीटर बराबर हो जाएगा टेन एंगस्ट्रॉम के बराबर। ये सभी जो कन्वर्टेड वैल्यूज हैं इनको भी आप याद रखें। इसके बाद आता है फर्मी। तो फर्मी बराबर होता है एक फर्मी जो वैल्यू होती है, तो ये एक फर्मी बराबर वैल्यू होती है टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। और ये फर्मी जो यूज़ किया जाता है ये एटम वगैरह में यूज़ किया जाता है, एटम की रेडियस वगैरह हो गई या डिस्टेंस वगैरह हो गई, इन सब चीज़ों को मेजर करने के लिए फर्मी का यूज़ किया जाता है। तो one fermi is equal to ten की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जान लेते हैं कि जो हमारा बल यानी कि फोर्स जो होता है उसके लिए सीजीएस सिस्टम में जो यूनिट यूज़ की जाती है वो यूनिट होती है डाइन, और एसआई सिस्टम में जो यूनिट यूज़ की जाती है वो होती है न्यूटन। तो ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, इसलिए इस पॉइंट को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है कि फोर्स की सीजीएस सिस्टम में यूनिट क्या होगी, डाइन होगी, और एसआई सिस्टम में यूनिट क्या होगी, न्यूटन होगी। तो यहाँ पर अगर हम इसको कंपेयर करें कि one newton is equal to, तो one newton is equal to होता है टेन की पावर फाइव डाइन के बराबर, यानी कि one newton is equal to ten की पावर फाइव डाइन। तो इसको आप याद रखें। इसके साथ साथ अगर हम वर्क की सीजीएस सिस्टम में यूनिट की बात करें, यानी वर्क की सीजीएस सिस्टम में यूनिट क्या होती है, वो होती है अर्ग, और एसआई सिस्टम में यूनिट क्या होती है, जूल। तो अर्ग किसकी है, अर्ग भी आपकी वर्क की यूनिट है, लेकिन किसमें, कौन से सिस्टम में, सीजीएस सिस्टम में। और वर्क की एसआई सिस्टम में अगर यूनिट की बात की जाए तो वो क्या है, जूल है। तो यहाँ पर एक जूल इज इक्वल टू कितना हो जाता है, टेन की पावर सेवन अर्ग। तो इस वैल्यू को भी आप याद रखें कि one joule is equal to ten की पावर सेवन अर्ग के बराबर होता है।
तो यहाँ पर हमने अपने यूनिट एंड मेजरमेंट के टॉपिक को, पूरी थ्योरी को कवर कर लिया है। नेक्स्ट पार्ट में हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अभी हमने क्या किया है कि जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हमारी जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होती हैं उनके यूनिट्स अभी बच गए हैं, यानी कि यूनिट्स को अभी हमने नहीं यहाँ पर पढ़ा है। क्यों नहीं पढ़ा है, उसका रीज़न ये है कि अभी अगर हम यूनिट्स को डायरेक्ट पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि आप रट रहे हैं, तो उन चीज़ों को रटने की ज़रूरत नहीं है। अभी जैसे जैसे हमारे टॉपिक आते जाएंगे ना, जैसे वर्क, एनर्जी एंड पावर का टॉपिक आना है या फिर मोशन का टॉपिक आना है, तो उसमें ऑटोमेटिक ही ये टर्म आती हैं, ये डेफिनेशन आती हैं, और ये डेफिनेशन के बारे में हम जानेंगे तो फिर इनकी यूनिट्स भी यहाँ पर निकालेंगे, तो उससे आपको सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगी। यहाँ पर अगर हम यूनिट को डायरेक्टली पढ़ें तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि रटना पड़ेगा, तो रटने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे हमारे चैप्टर आते जाएंगे, उनकी जो यूनिट आती जाएंगी, जो फिजिकल क्वांटिटीज आती जाएंगी, उनको हम वहीं पर पढ़ते चलेंगे, राइट। तो यहाँ पर जितना अभी आपको पढ़ाया है इन चीज़ों को आप पढ़िएगा, इस टॉपिक से आपका कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। जितना था सारी चीज़ों को इंपॉर्टेंट जो श्रिंक चीज़ें थी उनको करके यहाँ पर कंप्लीट करवा दिया गया है, ठीक है। इसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें हम क्या करेंगे, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे, यानी इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, वीडियो को लाइक करना और शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। So thank you for watching. अब इसके लिए हमारे ऑनलाइन एप्लीकेशन पर एक कोर्स लॉन्च किया गया है, जो कि 1 जून से इसकी क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस अपलोड होनी शुरू हो जाएंगी। ये कोर्स आज ही लॉन्च किया गया है। तो इस कोर्स में आपको क्या मिलेगा इसके बारे में हम आपको यहाँ पर इस यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। general Science की अगर बात की जाए तो जो अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने टॉपिक्स आपको बताए हैं उन सभी टॉपिक्स को कवर करवाया जाएगा, जो कि बिल्कुल हमारा न्यू पैटर्न पर बेस्ड है। इसमें आपके फैक्चुअल और कंसेप्चुअल बिल्डर कोर्स होगा। फैक्ट को आपको क्लियर करवाया जाएगा, साथ ही साथ कंसेप्ट पर सबसे ज़्यादा फोकस होगा, ताकि जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं, जो लॉजिकल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, वो क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से बना सकें। तो 50 प्लस के समथिंग यहाँ पर टॉपिक्स हो जाते हैं। सभी तीनों जो सब्जेक्ट हैं, Physics हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया, यानी कि लाइफ साइंस हो गया, तो 50 प्लस टॉपिक्स हो जाते हैं लगभग ये। तो ये सभी टॉपिक्स यहाँ पर कवर करवाए जाएंगे। इसके साथ साथ 2000 प्लस एमसीक्यूज क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करवाई जाएगी, और साथ ही साथ जो हमारे Physics में न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, केमिस्ट्री में जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर कवर करवाया जाएगा।
कोर्स की प्राइस की अगर बात की जाए तो ये एक्चुअल प्राइस इसकी चार सौ रुपये है, लेकिन अगर आप 31 मई से पहले इस कोर्स से इनरोल होते हैं तो आपको इसमें दो सौ रुपये की छूट भी मिल जाएगी। इसके लिए क्या करना होगा, एक कोड यूज़ करना होगा न्यू 200। इस कोड का यूज़ करके आप दो सौ रुपये की छूट प्राप्त कर सकते हैं। तो ध्यान रखें कि ये कोर्स का जो प्राइस है, वो जो ऑफर है, वो आपको 31 मई तक ही मिलेगा। तो इसके लिए आप जल्द से जल्द इसमें इनरोल हो सकते हैं। इनरोल कैसे होना है, तो डाउनलोड करना होगा हमारा ऑफिशियल ऐप, जो कि आपको Google Play Store पर मिलेगा। Google Play Store पर जाइएगा, सर्च कीजिएगा Maa Saraswati Classes, इस तरीके का लोगो होगा, उस ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, या फिर आपको इस ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा, तो वहां से भी जाकर के आप सीधे Google Play Store पर पहुंच सकते हैं और हमारे ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी उस पर रजिस्टर करनी होगी। जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे तो रजिस्ट्रेशन के बाद इस तरीके का इंटरफेस होम पेज ओपन हो जाएगा। होम पेज ओपन हो जाएगा तो कुछ इस तरीके की सारी इंफॉर्मेशन आपके सामने दिखेगी, जिसमें सबसे पहले जो बैनर शो होगा ये टेक्निकल कोर्स के लिए है, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, लेफ्ट स्वाइप करना है। लेफ्ट स्वाइप इस तरीके से आपको अपनी फिंगर से इसको स्वाइप कर लेना है, जिस एरो में यहाँ पर बनाया हुआ है। तो ऐसे ही आप यहाँ पर क्या करेंगे, लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट जो बैनर आपके सामने शो होगा वो ये वाला बैनर शो होगा, जिसमें general Science लिखा होगा। तो इसको ध्यान से देख लेना कि general Science लिखा हुआ है, तो ये बैनर शो होगा। फिर आपको इसी पर क्लिक कर लेना है, डायरेक्ट इसी पर क्लिक कर लेना, या फिर आप ये ना कर पाएँ तो फिर आप क्या करें कि स्टोर जो यहाँ पर टैब आपको दिख रहा है ना बीचों बीच, इस वाले टैब पर आप क्लिक करें। तो स्टोर वाले टैब पर क्लिक करेंगे तो फिर आपको इस तरीके का इंटरफेस शो होगा। इस तरीके का इंटरफेस शो होगा तो फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, यानी कि आप ऊपर की ओर अपनी स्क्रीन को फिंगर से चलाएंगे तो नीचे स्क्रॉल होता जाएगा। स्क्रॉल करेंगे तो स्क्रॉल करने के बाद इस तरीके के तीन कोर्सेस आपके सामने दिखेंगे, जिनमें general Science का जो कोर्स है वो ये है। इसमें स्टार्टिंग में लिखा होगा इसके टाइटल में general science theory plus MCQs course, जिसमें जो फी है वो 400 फी यहाँ पर शो हो रही होगी। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो फिर ये इंटरफेस आपके सामने दिखेगा इस तरीके का, जिसमें ये general Science लिखा हुआ बैनर शो होगा और यहाँ पर detail general science theory plus MCQs course लिखा हुआ होगा। इसकी ड्यूरेशन की बात करें तो ये लाइफ टाइम है, यानी आप इस कोर्स को लाइफ टाइम देख सकते हैं। इसके जो वीडियोस हैं वो लाइफ टाइम आप देख सकते हैं।
न केवल आप DFCCIL में बल्कि रेलवे और एमपी पुलिस वगैरह जो एग्जाम में साइंस पूछी जाती है वहाँ पर भी ये पूरे तरीके से आपके साइंस के पोर्शन को कवर करेगा। तो आप बाकी के एग्जाम में भी इसकी हेल्प ले सकते हैं। तो इसके बाद क्या करना है, फिर आपको फिर से ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है, यानी कि नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। ऊपर की ओर फिंगर चलाएंगे तो नीचे स्क्रॉल हो जाएगा, नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कूपन कोड अवेलेबल का ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन आपको दिखेगा। इस ऑप्शन में आपको व्यू ऑल पर क्लिक कर लेना है। ये व्यू ऑल पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो व्यू ऑल पर क्लिक करते ही यहाँ पर कूपन्स जो अवेलेबल है वो आपके सामने शो हो जाएगा, जो कि 31 मई तक ही उपलब्ध है। इस पर आपको क्लिक करना है, कहाँ पर, अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ भी टाइप नहीं करना, सीधा सीधा अप्लाई वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका दो सौ रुपये का डिस्काउंट हो जाएगा। ये देखिए दो सौ रुपये का डिस्काउंट हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पर दो सौ रुपये अमाउंट पेएबल वाला शो करेगा। तो यहाँ पर बाय नाउ के ऑप्शन में भी दो सौ रुपये का अमाउंट शो करेगा। फिर आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे, फिर इसके बाद पेमेंट जो मेथड है, बहुत सारे मेथड हैं, उसके माध्यम से आप पे कर पाएंगे और इस कोर्स को इनरोल कर पाएंगे। तो करना क्या है, Google Play Store पर जाना है, सर्च करना है हमारा ऐप Maa Saraswati Classes, इस तरीके का लोगो आपको दिखेगा, उसको इंस्टॉल कर लेना है। या फिर चाहे तो आप हमारे ऐप का जो लिंक है वो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डायरेक्ट Google Play Store पर जा सकते हैं। तो इस कोर्स से अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो 31 मई ऑफर की लास्ट डेट है, तो ऑफर्स की लास्ट डेट को निकलने से पहले पहले आप इनरोल कर लीजिएगा, ताकि आपको इसमें दो सौ रुपये का जो डिस्काउंट है वो भी मिल सके। सो, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करना। सो।